पालनहार योजना का मुख्य उद्देश्य अनाथ बच्चों का पालन पोषण जैसे शिक्षा, भोजन, वस्त्र एवं अन्य सुविधाएं उपलब्ध करना, ताकि उन्हें अपने खर्च के लिए किसी पर निर्भर रहने की आवश्यकता नहीं पड़े। अनाथ बच्चों के पालन पोषण, शिक्षा एवं आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए राजस्थान सरकार ने पालनहार योजना की शुरुआत की। इस योजना के माध्यम से पाँच वर्ष तक की आयु के अनाथ बच्चों को पाँच सौ रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है एवं स्कूल में प्रवेश होने के बाद 18 वर्ष की आयु तक एक हजार रुपये की आर्थिक सहायता प्रतिमाह प्रदान की जाती है। इस योजना के माध्यम से अनाथ बच्चे सशक्त एवं आत्मनिर्भर बन सकेंगे, उनको अपने खर्च के लिए किसी पर निर्भर रहने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसके अलावा इस योजना के अंतर्गत दो हजार रुपये की राशि प्रतिवर्ष सभी पात्र बच्चों को प्रदान की जाती है, जिससे कि वह अपने वस्त्र, स्वेटर, जूते आदि खरीद सकें। इस योजना का लाभ किन बच्चों को मिलता है, आइए जानते हैं। जैसे अनाथ बच्चे जिनके माता-पिता को मृत्युदंड या आजीवन कारावास दिया गया हो, उनकी संतान को भी लाभ मिलेगा। निराश्रित पेंशन की पात्र विधवा माता की अधिकतम तीन संतानें को, नाता जाने वाली माता की अधिकतम तीन संतानें, पुनर्विवाहित विधवा माता की संतान, एड्स पीड़ित माता या पिता की संतान, कुष्ठ रोग से पीड़ित माता या पिता की संतान, विकलांग माता या पिता की संतान, तलाकशुदा या परित्यक्ता महिला की संतान। अब जानेंगे इस योजना में आवेदन के लिए क्या पात्रता चाहिए। इस योजना में आवेदन करने के लिए राजस्थान के स्थायी निवासी होना अनिवार्य है। इस योजना में आवेदन करने के लिए परिवार की वार्षिक आय एक लाख बीस हजार से अधिक नहीं होनी चाहिए। ऐसे अनाथ बच्चों को दो वर्ष की आयु में आंगनबाड़ी केंद्र पर भेजना अनिवार्य है तथा छह वर्ष की आयु में स्कूल भेजना अनिवार्य है। अब जानते हैं इस योजना में लगने वाले जरूरी दस्तावेज जैसे पालनहार का आधार कार्ड, भामाशाह कार्ड, मूल निवास प्रमाण पत्र, राशन कार्ड, पहचान पत्र, बच्चे का Aadhaar card, mobile number, passport size photo, बच्चे का आंगनबाड़ी में पंजीकरण का प्रमाण पत्र या विद्यालय में अध्ययनरत होने का प्रमाण पत्र। अगर आप इसी तरह की जानकारी से भरी वीडियो को देखना पसंद करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।